इस लिक्चर में हम लोग जानेंगे कि कैसे लीवर के अंदर बड़ सप्लाई होती है ठीक है अगर हम लोग एक बार यह समझ जाएंगे कि लीवर में कैसे बड़ सप्लाई होती है तो हम आसानी से लीवर के फंक्शन के बारे में जान जाएंगे ठीक है ना ठीक है एक शी आप लोग हम यह बता दें लीवर एक ऐसा ओगन है जहां दो किस्म का या दो परकार का ब्रट जाता है करता है है तिक है एक यह भी इसको पुलते हैं दो जगहां पर होता है एक यह दो जगह पर देख रहे वहाँ पे और दूसरा ब्रेन में होता है ठीक है ना तो ठीक हम लोग डिसक्स करते हैं कि कैसे लीवर ब्रट को रिसीव करता है तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि कैसे लीवर ऑक्सिजिनेटिल ब्रट को रिसीव करता है हम लोग पहले ऑक्सिजिनेटिल ब्रट को देख करने जा रहे हैं कि कैसे लीवर आक्सिजिगेंटेटर बड़ रिसीव करता है ठीक है यह यह हम लोग देख करेंज यह क्या यह यह दिख रहा है यह हाट के में चेंबबर होते हैं होड में कितने चेंबर होते हैं ठीक है देखिए राइट ट्रियम राइट वेंटिकल लेट एक्रियम लेट वेंटिकल ठीक है दीज और फोर चेंबर विच परसेंट इंदर श्यूमन होते हैं थीक है यह कहां पर होते हैं त्ट ऐलिए लेसे अक्सीजगेंटट होगा टिक कैना यह किय। इसको हम जब आप लोग को सल्कुलेटि सिस्टम पढ़ाएंगे तब इसकरेंगे अभी के लिए इतना जान जाते हैं कि लेट वेंटिकल में जो भी बरड होगा ऑक्सिजेटेड होगा ठीक हम लोग देख रहें लेट वेंटिकल से एक आर्टरी निकलती है यह वाली उसको बो लेट वेंटिकल से थीक है दो लेट वेंटिकल में कौन सा बल्ड़ ता और से इनेट होता है ठीक है अब हम लोग लोग देख रहे हैं यह यह श्यॿंअटिड बलड रेक्र नाले कर आरही है ठीक है यह ऊक्सिजिएंट बलड ऑलट इस तरीके से ऐओ्टा के ठूर नीचे जाते हैं यहां जाइसे फोचा अब हम लोग देख रहे हैं अब यहां से अपनी एक ब्राँच बनाती है यह यह आटता किया गांती है अपनी एक ब्रांच बनाती है यह चले जाती है यह जो dyush saliva यह और यह से देखिए यहां से हमारा लीवर सुरूब यह देख रहे हैं यह लीवर है यह देख रहे हैं यह लीवर है है लीवर है सब देखें की लीवर के पास हो इसी तो तो बीटिक अर्टरी अपने ब्रांच घोंगे लाईगे जहां कर अब अब देखिया है इसे यह प्रांच हो में दिवाइड होके क्या बनाई ब्रांचias है है तो हम कह सकते हैं कि अब जो है ऑट से औक जिनेटिट बर्ड कहाँ पहुचा अब देखिए ब्रांच वह एट टी परन्ट अ ती अर्टरी में पहुचा क्या पोचा आप हम लोग हमने आप लोगों को पहले बदा दिया यह क्या अप्लिव लोग होटे हैं टीकर यहां पर लुब्सार करता है नेरी तो यहां पर हम रिम नहींडर क्या प्र Penn Avenue कोँजयिए पर की नियुटे थे नहीं नहीं होती है भी विर यह लेकिन हम ओने थाउजन र wonderful नहीं दिया दो लूब सो टाल कि हम अपको आप लोगों को आसानिस सम्झाब कर रहे हैं थीक है नश्यावल नहीं होती हैं दो नहीं होते हैं मौटधन फाउजन होते हैं जैसे जी हम लोग देख नहीं हहाँ उन जबहें लोबी फोकस कर रहे हैं थीक है पस बालने के भी इतरी है पकेपार जाने पर कशाए bereft हो गए इसको बहुत यहां पर पहुचा है यहां पर पहुच गया इसी तरीके से हर कार्णर पर पहुचेगा छिन ईजिसार किया है यह यह पर पहुचेगा अब रिखिगें यह कार्नर से क्या है एक कैपिलरी होती है क्या होती है कैपिलरी होती है उसको क्या भलेंगे साइनोसाइड यह दिख रहे हैं यह कैपिलरी है साइनोसाइड का एक एंड किसे जुड़ा होता है ब्रांच आप हैपेटिक आर्टरे यह ब्रांच आप हैपेटिक आर्टरे यह साइनो सब्सक्राइब का एक हैंड एक सब्सक्राइब का हैं आठ पर क्वाम और क्मिचिस कोनोदोर विछे किसे बहुन से मुझत इहां रिखती बाण्ट पियों यहां पी देल्ख है में पर यहां पर देगे हैं यहां पर लेकिन अम एक कॉणोर पारें यहां पर दिखाये चाटाब ऑक सीजिएयाटूरिक ब Tucson पर पर लेकि काहा पर पहुझ इच्या तरीड आ थीक है ला तो कॉणन तरीची से कॉणन नर हर कार्णर से साइनोसाइड लेगी इसको कहा पहुचाए देगी सेंट्रल वेल यह जो वेल पीच में सेंट्रल वेल तो हमने क्या बोला था कि लीवर कैसे बैट को रेसीव करता है यही हम लोह भाइबना था हमने यह बहुत आ कि 2 तरीके के से लिवर रिसीव करता है एक ऑक्सीजडेटर बलन लेता है दो किसम का बलद लीवर रिसीव करता है एक एक आप कर दिया को हमने बता दिया क्लि अचका न में दे ड्रक्स का तर अपिर यहां से क्या है अपनी ब्रांच बनाए बेटिक ऑठरीplaces नो मैं अब अप Sioux equal rate पहुच गया, यहां से अपनी ब्रांच में देख्ञों में around. होगी यह अपने ब्रांच में डिवाइड होगे क्या बनाएगी ब्रांच आप इस चाइब हुआ यह सी थांड नर्लट पहुचे लोगूर के हर कौन पहुचे उस्ए हुँ उस्चा जू जाएंगी सब्सक्राइब कर दोट नहीं कि अपने जा रहे हैं कैसे लिवर दी आक्सिजनेटर बलट रिसीब करता है बाड़ी के अलग अलग पार्ट से ठीक है अब है अब देखिए देश्यबिये क्यां किने देखिए नीचे की तरफ जाए तब आगे और अीज फिर नीचे की तरफ साल रहें जान लो आर्टेरी में हमेशा oxygenated blood होता है जबकि वेन में हमेशा क्या होता है oxygenated blood होता है सिर्फ एक exception only एक exception का हार्ट में हार्ट में कुछ chamber है जहां पर आर्टेरी होते हुए भी oxygenated blood लेगी और वेन होते हुए भी oxygenated blood लेगी बस इतना रचलो झान लो कि हार्ट में जो है आर्टरी होते हुए भी oxygenated blood लेगी और वेन होते हुए भी vein oxygenate blood लेगी बाकी बाकि बाड़ी के अर जहना आर्टरी है तो oxygenated blood है और vein ह है तो oxygenated blood लेगी प्रट है उस चीज सिस्टम पढ़ेंगे उसको भी हम डिटेल में बता देंगे ठीक ना अभी के लिए इतना ही जानते हैं ठीक है यहां से हम लोग देख रहे हैं यहां पर हम देख रहे हैं यहां कि फिर एक ब्रांच निकल गई इस ब्रांच को बोलेंगे कि इस्ठिक्टर गरेंगे का सोटी इस दाए है इस्पिलीमिक यह यह यहां यहां से ब्रांच निकली इसको बोलेंगे इस प्रेश बेंगे आयके पर प्ल्शाइमें चला गया एक स्पन्स है। आगे कि सिय तिर अगया दो फान सब्काराइब direito जाएंगे रजाएंगी तने ही मुअ Wrap-6 प्ल्श indem मुण मोटड़ बड़ झाएंगे आगया आगे क्या जाएगा 스ुमक में चल जाएगा कैसे चलना जाएगा स्प्लेंस से एक ब्लोड वेसल से निकलती एकसंड रूस्छ से को बोलेंगे Miss Plainic स्टुमक में चला जाएगा कैसे चला जाएगा स्प्लीन से एक ब्लोड वेसल से निकलती है उसको बोलेंगे स्प्लीनिक वेन क्योंकि हम जानते हैं वेन हमेशा डी आक्सीजिटर बर्ड लेगे जाती है तो यहां से डी आक्सीजिटर बर्ड जो है स्प्लीन का स्प्लीनिक व आगे आते हैं देिखते हैं एओर्टा फिन नीचे की तरफ जा रहा ही और लबर लाएं नीचे की तरफ जा फिलस के बार हमसेवत देख रहें यह बर्णच में फिल दिवाइड होगी गई एक बरांच पिल कली उसको क्या बो और इस्माल इंटेस्टाइन में खुल लाई आप देख सकते हैं आप लोग देख सकते हैं यह सुपेरियम अजेंट्रिक आर्टरी कहां पर ओपन हो रही है कहां पर खुल लाई है कहां पर इंटेस्टाइन यह स्टुमक है यह स्माल इंटेस्टाइन यह जान लो यह स्टुमक यह स्टुमक में पहुचा थिक है फिर उसके बाद हम लोग देख रहे हैं यह सुपेरियर मेसंट्रिक आर्ट्री जा रही है जा रही है ठीक है यहां से एक सुपेरियर मेसंट्रिक आर्ट्री ब्राँच निकले क्या बोलेंगे इसको क्या बोलेंगे पैंकिरियार्टिक आर्ट्री यह कहां से निकले है इसकी ब्राँच है सुपेरियर मेसंट्रिक आर्ट्री से ब्राँच निकलती है इसको क्या बोलेंगे इसको क्या बोलेंगे इसको बोलेंगे पैंकिरियार्टिक आर्ट्री पैंकिरियार्टिक आर्ट् आज कि यह पनकेयां कि अपकीरे आज में तो अब देखिए यह सुपेरियर में संतिक आर्टिर से यह बड़ट आया किसमें आजा कैंप फिर यह बड़ कहा पहुचा रा पूचला पंकिर्यां में ठीक है तुसके बाद पहुचा पहुचा यह ताज में जो डि discoveries को वो अभ यहां से एक मीनट कम करूं seus निकले इसको तो यह पंक्रिया प्रेटिक से पन्क्रियाड कि एक यहां अब इस तुमक में इस तुमक में इस तुमक से ऑ भोर उसेंट प्रडिया और प्रेंकिरिया से ह्वे यहां पैंकिर्या तुमक का बलट ये चारो बलट मिलके एक बलट वेसल के थुरू निकलेगा उसको बोलेंगे यह दिख रही है इसको क्या बलेंगे सुपेरियर मेजिंट्रिक वेन किस बलट को लेके जाएगी देखिए जो इसको लेके जाएगी और पैंकिरिया से जो डी आक्सिंजरिब उसको लोगई जाएगा ओऑ स्टमक का बलट चारो बलट जाएगा पैंसे पुपेरियर मेजिंट्रिक वेन फिर ओपन होती ने बेर ऊप्र में पर्डट वैन पर ऊचीर जाँ फिर इसके बाद यह पर उचेगी वो अपनी ब्रांश मना लेगी इस में क्या बोलेंगे ब्रांच आप हेपेटिक पोर्टल वेन अब देखिए अक्सी डी आक्सी इंडिर बड़ कहा पहुचा है हेपेटिक पोर्टल वेन से कहा पहुचा है ब्रांच आप हेपेटिक पोर्टल वेन में पहुच गया अब देखिए ब्रांच आप हेपेटिक पोर्टल वेन किससे जु घठाल गहीर किस से मिल गई ब्रांच आउर यह से क्या बोलते हैं सइन व्युकॉण फई आप यह साइन्व 25 यह ब्लड किस ले गी ब्रांचा पॉ्टल वेन से लेगी। पहुचाएगी कहां पहुचाएगी सेंटरल वेन उसी तरीके इसमें भी हर जगा मतलब जो है ब्रांचा फेटिक हर को कॉर्णर से ब्रट लेगी और कहां पहुचा देगी सेंटरल वेन ठीक है इस तरीके से हम लोग अब समझगी यह अब कौन से ब्रट पहुचा लिवर में ब्रट लिवर को मिला जबकि मैंने आप लोगों से आप लोगों से बताया थे ही चीज़ बताया कि कैसे लिवर में ब्रट जाता है लिवर ब्रट कैसे रिसीव करता है कैसे लेता है दो रास्ता दो तरीका बताया था कि जिसके थुरू दो रास्ते हैं जो तरीके से लिवर ब्रड लेता है एक आपसीनेटर एक दी आपसीनेटर तो यह दोनों दोनों मेठट दोनों वे हो गए हैं थैंक यू सो मच